नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है अपने यूटूब चैनल पर और इस वीडियो में हम बात करेंगे जारकंड के करेंट अफेर की जो की अगस्त और सितमबर महीने का है तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले यहां पर आप देख रहे हो six city to have air connectivity तो द देख लेते कौन-कौन से city है इसमें राची के अलावाज जमसेदपूर है दोस्तो हजारी बाग है दुमका मेदीनगर देवगर और बोकारों को हवाइड़ से जोडने का लक्से बनाया गया है साहती है कि बात करें तो देवगर और धाल भूंगड से यहां पर डोमेस्टि जहारकंड में लगबग एक करोड एलीडी बलफ का वित्रत किया जा चुका है एक करोड का अगड़ा पार कर चुका है और 19 अगस तक यहां पर राज्य सरकार ने कुल 1.03 करोड एलीडी बलफ वित्रत कर दिये हैं अगर बात करें तो इसके अलावा राज जिबर में अब त करने का लक्षे तैयार कर रखा है दोस्तों यहां पर तो इनका लक्षे जहारकंड गवर्मेंट का की दो करोड जो एलीडी बलफ है उनकी वित्रत किया जाएगा अगर बात करें तो दावा किया जा रहा है कि सभी 264 प्रखंडों बिजली विवाग के सभी 113 सब्डियूज से उन से भी यालेडी बलफ क का वित्रण किया जारा है दोस्तों एलीडी बलफ हर गर तक पकाने के लेए 25 स्वम्वां का भी यहां पर साहटा ली जा रही है और श्वम्वां को प्रतियक वित्रण को परौद्सान मांज़ी तो यहां पर बात कर या आरम कर दी गई है और 15 नॉम्बर से पहले फेज का सौन्द्रे करण का कारिया पूरा हो जाए गा तो 15 नॉमबर तक इसका फ़श्ट फेज है उसका कारिया पूरा होने की संबावना है Singapore को Company Manhattan design ने त्यार किया गया है और सौन्देकरन का design तो सौन्देकरन का design किसने की त्यार किया गया है Singapore Company जो Manhattan है उन्होंने ये त्यार किया है दोस्तो Next यहाँ पे है कि जो पतंजली to open Ayurvedic College in Namkum Raji तो पतंजली जो है बाबा रामदेव नामकुम में पतंजली का योगपीठ आचारिय कुलम आयोरिदी के अस्पिताल यहां पे खोले जाने का लक्से रखा गया है इसके लिए टाटा रोड पर छोटा नागपुर ला कॉलेज के बगल में जमीन चिनित की गई है तो यहां पे खोलेगा दोस्तों छोटा नागपुर के जो लोकॉलेज के बगल में जमीन है वहां पे यह खोलने का लक्से रखा गया है बाबा ने यहां 15 एकट जमीन पहले ही लिए रखी है आचारिय कुलम में 10 वी तक की पढ़ाई भी होगी दोस्तों साथी बाबा राम देवराची के गेताल सूद इस्तित मेगा फूड पार्क में चार प्लांट यहां पे लगाएंगे इनमें टमाटर आमला बेल और टमाटर के लिए एक एक प्रोसेसिंग प्लांट होगा नेक्स्ट यहां पे है बेस्ट पवेलियन अवार्ड गोज टू जारगंड तो जो नई दिल्ली के प्रकरती मैदान में आयोजित हुआ था इंडियन इंटरनेशनल MSME and Startup Expo 2017 इसमें जारगंड को बेस्ट पवेलियन अवार्ड मिला है दोस्तों और तीन दवस्तिये इस एक्सपो में जारगंड द उनके चाकुलिया की लेडी टारजन जमुना टूड़ा के नाम एक और समान जुड़ गया है 29 अगस्त 2017 को नई दिल्ली इस्तित अनिती आयोग के दफ्तर में जमुना को उमेंड ट्रांसफोर्मिंग इंडिया वार्ड 2017 से समानित किया गया है और ये समान पूरे भारत की छ है में इलाओ को मिले हैं दोस्तों तो ये जो लेडी टारजन जमुना टूड़ू है इसको कौन सा वार्ड मिला है उमेंड ट्रांसफोर्मिंग इंडिया वार 2017 से नावा जा गया है 29 सगस्तों अगर बात करें तो छेतर में जमुना टूड़ू की पैचान जंगल बचाने से है इनों जंगल को बचाने के काच्छेतर में काफी सयोग दिया है दोस्तों और उन्होंने महिला होते हुए भी विपरित परिस्तितों में जूनते हुए अपने गाउं से जंगल बचाने की सुरुवात की है राज्य के मुख्यमंतरी से लेकर राष्टपती तक जमना को सम् दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर बात करें तो जमना ने बताया कि इस सम्मान के लिए देश की 300 मैण हो ने आवज दिन के था जिन में जमना कुमा और लक्समिय अगरवाल को भी ये समान मिला है दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर देखे तो देली पबलिक स्कूल राची ने छात्रों को गलोबल नागरिक के रूप में विक्षित करने के लिए एक और कदम उठाया है और यहाँ अब हुमन लाइबरेरी की सुरुवात की गई है इसमें किताब के रूप में इनसान मौझूद रहेंगे हाला कि स्टुडेंट को इसका लाप परतीजिन सिर्फ आदे गंटे के लिए ही मिलेगा तो यह एक लाइबरेरी यहाँ पर डवलप की गई है दोस्तो हुमन लाइबरेरी जिसका नाम है और इसमें किताबों की जगए आदमी आपको टीचर्स मिलेंगे जो आपकी हैल्प करेंगे अगर बात करें तो इसकी खासियत देख लेते हैं खासियत क्या है इस कॉंसेप्ट के अनुसार प्रतिस दिन एक विशेश शेतर से जूड़ी व्यक्ति को बुलाए जाएगा बच्चे उस व्यक्ति से विविन वद्व दो पर सवाल पूछे जा सकते हैं और सफलता आदी के बारे में भी जान सकते हैं तीस मिनट के चात्तर में दिल सब अनुबव किस से कहानिया आदी सब अनुबव यहां पर बताए जाएंगे इसमें और यह लाइबरेरी सब के लिए है दोस्तो नेक्स्ट यहां पर कि लोहर दगा बिकम O.D.F डिस्टिक्ट तो बात करतो जो लोहर दगा है ज्ञारकंट का दोस्तो वो O.D.F हो चुका है मतलब कि यह खुले में सोच से मुक्त हो चुका है और ऐसे करने वाला यह ज्ञारकंट का ही नहीं बिहार ओडी सा पहला जिला बन गया है लोहर दगा जिले का सहरी या ग्रामिन छेतर में कोई ऐसा गड़ नहीं बचा जहां सोचाल नहीं है और इसके पहले रामगड जिला को खुले सोच से मुक्त जिला गोशित किया गया था तो इससे पहले जो जिला था खुले में सोच से मुक्त वो था रामगड और उसके बाद में बना लोहर दगा दोस्तो लेकिन वहां सिर्फ ग्रामीन एलागों को O. D F गोसित किया गया था लेकिन जो जार्षकmm क्षार्ट तूisi हिए तो स्ग। नेज्ट यहाँ पर लेकिन जो लोहर देगा उसको कम्प्लिटली सोच्श मुक्त गोसित कियागा काफी important कसन बन सकते हैं हो यहां से दोस्टो नेक्स्ट राची टू होस्ट नेशनल यूथ फेस्टिवल तो जो राची है दोस्तो यहाँ पर राध धनी में पहली बार यूथ फेस्टिवल होने जा रहा है इसके आयजन की जिम्मेदारी राची विश्वविद्दालों को दी गई है जो होस्ट करेगा यह फेस्टिवल नेशनल यूथ फेस्टिवल वो कौन करेगा दोस्तो राची करेगा इस पर अगर बात करें तो यह फेस्टिवल चलेगा 16 से और 20 फेरवर्वी 2018 तक चले गए और इसके पहले राची उनिवर्शिटी इस्टरन जोन इंटर उनिवर्शिटी यूथ फेस्टिवल की सफल मेजवानी कर चुका है तो इससे पहले जो होस्ट किया है राची उनिवर्शिटी ने वो है दोस्तो इस्टरन जोन इंटर उनिवर्शिटी यूथ फेस्टिवल भी र 9001-2015 सेटिफिकेशन तो दोस्तों जो खुंटी सेमार एनला को आई एस ओन नो हजार एक और 2015 तक का परमान पत्तर मिला है तो यहां पर खुंटी जिला को बहतर इन्वेशन के लिए यह अवार्ड मिला है गोर तलब है कि खुंटी डीसी के आदेश पर पूरे समाहर नालेक को यह पर लेस प्रक्रियक की चल रही है अगर ज्यादा तर कारी अब ओनलाइन ही होते हैं आम लोग प्रते दिन 11 बजे आकर यहां अधिकारों से मिल सकते हैं अपनी समझते हैं बता सकते हैं तो दोस्तों यहां पर जो काम होता है वक्तिक सनिवार को मुंदारी बहसा की पढ़ाई होती है ताकि पदार जाया दिक्यों आम जन्ता में उनकी ही बहसा में बात कर सके तो इनको जो वहां पर ओफिशर्स वगारा काम करते हैं उनको लोकल लेंगवेज भी सिखाई जा रही है जो से कि उनको और वारता लाप मे इजीली कॉन्फेमस जो है वो सुविधा इजी हो जाए उनकी समस्या को समझने है सके और बीसी स्वेम दूरस्ति लाकों में जाकर लोगों से मिलते हैं तो ये एक अच्छी फैहल है दोस्तों नेक्स्ट अगर बात करें तो प्रेमलता एंड सुमारिगोट स्पोर्ट अवा ध्यांचर्थ पृषकार से नवा जागया है दोस्तों यह वायरी वैरी इंपोर्टेंट के उसन बन सकता है यहां से तो जो यहां पे सुम्राइब टेटे हैं उनको कौन से पृषकार से नवा जागया है ध्यांचर्थ पृषकार से और ये भारती मैलाओ की टीम के ही एक दशाया है नेक्स्ट है प्रवतार अगरवाल को यहां पर प्रवतार इस गोसित किया जा चुका है अगर बात करेंक्त ने हैन्य कोड्लá करा मिलकर डॉम चांज नगर पंचायत गोसित करने का फेसला किया है इसमें डॉम चांज यह उत्री रिदक्षनी और पूर्वी के कुछ अंसों के अलावा मेहस्पूर महेथा डीप और दूरोडी है 3 अडिये है कि कुछ अन्स को सामिल का किया गया है दोस्तों तो ये दोस्तों उसके बाद में अगर बात करें तो ये next ह brushes हम देखें तो ये Kiss Become first tribal university उसके बाद में कुछ और हमारे पास जो questions है जो GK के बन रहे हैं दोस्तों वो हम second part में discuss करेंगे क्योंकि यह काफी ज़्यादा lengthy वीडियो बन जाएगा अगर आप क्योंकि आगे काफी questions काफी जो current affair वो है तो मैं second part में इसको आपको share करूँगा दोस्तों तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही और जल्दी मैं second part आपको share करने वाला हूँ दोस्तों तो बस बने रही है मेरे साथ और bell icon को प्रेश कर ले और जो subscribe बटन है उसको प्रेश कर ले तो जो ही मैं upload करूँगा second part आपको notification मिल जाएगी दोस्तों तो आज के इस वीडियो में इतना ही thank you so much for watching वीडियो अगर पसंद आया दोस्तों तो like करे और share करे अपने दोस्तों के साथ thank you